सुप्रभातम बच्चों। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था अकारांत पुल्लिंग बालक शब्द के रूप। ठीक तो उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आज हम पढ़ेंगे आकारांत स्त्रीलिंग बालिका शब्द रूप। ठीक है, चलिए, अकारांत आकारांत मैं आपको समझा ही चुका हूँ। आकारांत का मतलब है आ है जिसके अंत में, जो आप बालिका शब्द यहाँ पर देख रहे हैं इसके अंत में क्या है, का। तो का का जब वर्ण विच्छेद करेंगे क प्लस आ, तो अंत में क्या है, आ, तो इसलिए हो गया आकारांत। और बालिका स्त्रीलिंग है, फीमेल है, वो हम सब जानते ही हैं। ठीक है, आइए इसके रूप मैं आपको बताता हूँ और इसी प्रकार से कुछ शब्दों के रूप और हम थोड़ा सा परिवर्तन करने पर, चेंज करने पर कैसे हम सीख सकते हैं वह भी मैं थोड़ा आपको बताऊंगा। चलिए पहले बालिका शब्द के रूप का उच्चारण मैं आपको सिखाता हूँ, कैसे हम इनको, इनका उच्चारण करेंगे, कैसे इनको बोलेंगे और कैसे इन्हें याद करेंगे। तीन वचन होते हैं हर रूप में, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, और संबोधन सहित आठ विभक्तियाँ होती हैं। बालिका शब्द प्रथमा विभक्ति बालिका, बालिके, बालिकाः। द्वितीया विभक्ति बालिकाम, बालिके, बालिकाः। तृतीया विभक्ति बालिकया, बालिकाभ्याम, बालिकाभिः। चतुर्थी विभक्ति बालिकायै, बालिकाभ्याम, बालिकाभ्यः। पंचमी विभक्ति बालिकायाः, बालिकाभ्याम, बालिकाभ्यः। षष्ठी विभक्ति बालिकायाः, बालिकयोः, बालिकानां। सप्तमी विभक्ति बालिकायां, बालिकयोः, बालिकासु। संबोधन में हे बालिके, हे बालिके, हे बालिकाः। ठीक, इस प्रकार से उच्चारण करेंगे। उच्चारण का विशेष महत्व है, एक एक शब्द का स्पष्ट उच्चारण होना चाहिए। ठीक, तो अब आइए आगे मैं आपको कुछ और शब्द उनके बारे में बताता हूँ। जैसे यहाँ नीचे मैंने लिखा हुआ नोट, रमा, लता, रिया, भूमिजा। भूमिजा मतलब सीता, सीता का नाम है भूमिजा, भूमि से जिसका जन्म हुआ हो वह भूमिजा। तो आदि आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के रूप भी बालिका की तरह ही होंगे। अच्छा, आपने ध्यान दिया होगा यहाँ पर जब मैंने बालिका शब्द के रूप आपको बताए तो यहाँ पर कुछ जो वर्ण हैं या कुछ शब्द हैं वो मैंने रेड इंक से लिखे हैं, रेड पेन से। ठीक, इसका मतलब क्या है कि आप इन शब्द जो नीचे शब्द हैं रमा, लता इत्यादि जो शब्द हैं, इनके पीछे ये जो रेड इंक से लिखे हुए हैं इन शब्दों को लिखेंगे तो ये रूप अपने आप बन जाएंगे। थोड़ा बहुत चेंज उसमें आपको करना पड़ सकता है। देखिए मैं आपको एक रमा शब्द के बताता हूँ इसी प्रकार से, जैसे बालिका, बालिके, बालिका, ठीक? तो ऐसे ही रमा के भी होंगे, रमा, रमे, रमाहा इसकी जगह पर हो जाएगा। अब बालिका में मूल शब्द क्या है, मुख्य शब्द क्या है, बालिका शब्द ऊपर की तरह ही आया, उसमें म जोड़ दिया। ऐसे आप रमा शब्द में भी ऐसे करेंगे, रमा शब्द लिखेंगे, म जोड़ देंगे, रमाम हो जाएगा, ठीक। ऐसे ही बालिके की जगह रमे हो जाएगा ऊपर की तरफ। फिर बालिकाहा, बालिका मूल शब्द है, उसमें विसर्ग है, दो बिंदु पीछे लगाए ना, इनको विसर्ग कहते हैं, तो विसर्ग लगा देंगे, ऐसे ही रमा में लगा देंगे रमाह। फिर यहाँ बालिकया है तो रमा शब्द आ जाएगा, रमा का आ हट जाएगा, जैसे बालिका का आ हट गया वैसे रमा का आ हट जाएगा तो रमया हो जाएगा। फिर बालिकाभ्याम रमाभ्याम, बालिका भी रमा भी, बालिकायै रमायै, फिर बालिकाभ्याम रमाभ्याम, बालिकाभ्यः रमाभ्यः, बालिकायाः रमायाः, बालिकाभ्याम रमाभ्याम, बालिकाभ्यः रमाभ्यः, बालिकायाः रमायाः, बालिकयोः, बालिका से आ हटा दिया, ठीक, वैसे रमा से आ हटा देंगे, रमयोः, बालिकयोः की जगह हो जाएगा रमयोः, बालिकानाम रमानाम, बालिकायाम रमायाम, बालिकयोः रमयोः, बालिकासु रमासु, हे बालिके तो हे रमे, हे बालिके, हे रमे, हे बालिकाः, हे रमाः। ऐसे और भी होंगे, रमा रमे रमाः, लता लते लताः, रिया रिये रियाः, भूमिजा भूमिजे भूमिजाः, ठीक। इसी प्रकार से सारे शब्दों के, इन चारों शब्दों के रूप भी ऐसे होंगे। और भी कोई नाम है, जैसे किसी का नाम आपकी क्लास में कृतिका है, किसी का नाम कनिका है, किसी का नाम राधा है, ठीक है, तो कोई भी आकारांत स्त्रीलिंग शब्द जो भी होगा उसके रूप इसी प्रकार से होंगे। जैसे अध्यापिका शब्द है उसके भी ऐसे होंगे, शिक्षिका शब्द है उसके भी ऐसे होंगे, ठीक, अध्यापक शब्द पुल्लिंग, अध्यापिका शब्द स्त्रीलिंग, तो इसी प्रकार से इनके रूप होंगे। तो ये आप समझ गए होंगे। तो सबसे पहले आप बालिका शब्द के रूप लिखेंगे, उसके बाद जो नीचे आपको चार शब्द रमा, लता, रिया, भूमिजा इत्यादि हम आपको बताए गए हैं, इन शब्दों के रूप भी इसी प्रकार बालि, बालिका शब्द के रूप देखकर इन्हें भी आप लिखेंगे और अभ्यास करेंगे। और ये रूप आपको याद भी करना है शुद्ध उच्चारण से, ठीक है। चलिए फिर अगली कक्षा में मिलते हैं।